कंपनी मालिक ने किसी बात को लेकर मैनेजर को डांट पिला दी। काफ़ी गुस्सा किया। मैनेजर चुपचाप ऑफ़िस से बाहर निकल आया। उसने अपनी खींच अपने कर्मचारियों पर उतारी। कर्मचारी भी बेचारे क्या करते? घर जाते वक्त जो वॉचमैन गेट पर था, उसके ऊपर अपना गुस्सा निकाला। वॉचमैन बेचारा कड़वे घूंट पी गया। लेकिन वो अपना गुस्सा किस पर उतारे? तो वो अपने घर आया और उसने अपना गुस्सा अपनी पत्नी पर उतारा। किसी बात को लेकर उसे बुरा भला कहा। पत्नी बेचारी क्या करती? उसने अपना गुस्सा अपने नौ साल के बेटे पर निकाला, उसे डांट दिया। वो बेचारा घर से बाहर रुआसा सा उदास आया तो सड़क पर एक कुत्ता जा रहा था और उसने अपनी खीज, अपना गुस्सा उस कुत्ते पर एक पत्थर मारकर निकाली। कुत्ते को पत्थर मारा तो कुत्ता वहाँ से चिल्लाकर भाग गया और रास्ते में एक व्यक्ति को काट लिया। जानते वो व्यक्ति कौन था? वो वही वो वही मैनेजर था, वो वही मैनेजर था। कहने का मतलब ये है कि ये दुनिया गोल है। हम जो भी कुछ करते हैं, जो भी कुछ करते हैं, वो कहीं ना कहीं घूमकर हमारे पास ही आता है, हमको ही मिलता है। टिट फॉर टैट और एक लॉ है न्यूटन का कि every action has equal reaction. ज़रूरी नहीं कि वो रिएक्शन उसी वक्त हो, उसमें वक्त लग सकता है, समय लग सकता है, दिन लग सकते, महीने लग सकते, साल लग सकते, लेकिन मिलता ज़रूर है। इस छोटी सी कहानी का सिर्फ और सिर्फ यही संदेश है कि जो भी कुछ करें सोच समझ कर करें।
क्योंकि जो हम प्रकृति को, नेचर को, समाज को, दुनिया को देते हैं, वो कहीं ना कहीं वापस हमको ज़रूर मिलता है। इसलिए हमेशा अच्छा करें, अच्छा बने, अच्छा सोचें और जीवन में सफलता प्राप्त करें। नमस्कार साथियों, मैं अतुल कुमार दीक्षित और स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाएं और हमसे जुड़ें।